हेलो एवरीवन, आज हम अलंकार को समझने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल आसान भाषा में आज मैं इसे समझाने की प्रयास जो है वो कर रही हूँ। तो सबसे पहले अलंकार का अर्थ समझना ज़रूरी है। अलंकार किसे कहते हैं? आप ये ध्यान रखिएगा कि अलंकार आभूषण या गहना जो होता है उसे कहा जाता है। अब हिंदी में आभूषण का क्या प्रयोग हुआ, बात ये आती है। तो किसी भी काव्य में या कविता में सुंदरता बढ़ाने के लिए कुछ ऐसे शब्दों का या अर्थों का हम प्रयोग करते हैं जिससे उस कविता की सुंदरता को बढ़ावा मिलता है। आशा करती हूँ कि आपको यह बात समझ में आई होगी कि जैसे स्त्री के सौंदर्य को आभूषण बढ़ाते हैं, उसी तरह से काव्य में शब्द और अर्थों का ऐसा प्रयोग किया जाता है जिससे उस कविता के सुंदरता में वृद्धि होती है। कैसे? अब हम कैसे की बात कर रहे हैं कि किस प्रकार से काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है जब कुछ विशेष शब्दों का या अर्थों का हम प्रयोग कर देते हैं। उदाहरण के लिए मैं आपको एक लाइन बता रही हूँ जिसमें हाँ, आवृत्ति की गई है, तो मैं आपको यहाँ बताऊंगी, समझाऊंगी कि क्या यहाँ पर कौन से अलंकार का क्यों प्रयोग किया गया है। जैसे खग कुल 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 सा बोल रहा, किस लय का आंचल डोल रहा। यहाँ आप शब्दों पर ध्यान देंगे तो यहाँ पर कै की बार बार आवृत्ति हो रही है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। साहित्य में अलंकारों का विशेष महत्व है। क्यों है विशेष महत्व? क्योंकि अलंकार के प्रयोग से कविता सज धज कर सुंदर दिखाई देती है और अलंकारों को जानबूझकर नहीं लादना चाहिए, ये नियम भी इसका होता है। अलंकारों के भेद भी हम करेंगे। एक बार हम पहले इसे समझ लेते हैं कि अलंकार का तात्पर्य क्या होता है। अलंकार के दूसरे उदाहरण की बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लिखा है कि चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में। अभी आप चारू में देखो चय का प्रयोग हुआ है, चंद्र में भी चय का, चंचल में भी चय का, यानी कि तीन बार चय की आवृत्ति हुई है। यहाँ पर दूसरे तरीके से यदि हम देखें तो शब्दों के प्रयोग से भी काव्य की सुंदरता की वृद्धि हुई है। यहाँ पर तो चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, तो जहाँ शब्दों के प्रयोग से यहाँ पर चमत्कार है, सुंदरता बढ़ रही है, तो यहाँ पर भी अलंकार का आप प्रयोग देख सकते हो।
अलंकार के तीन भेद होते हैं। बहुत आसानी से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। तो देखिए, एक पहला इसमें होता है शब्द अलंकार। बिल्कुल आप ध्यान दीजिए उस बात पे, शब्दालंकार यानी कि शब्द का प्रयोग। चुन चुन कर शब्दों का जब हम प्रयोग करते हैं तो उससे भी सुंदरता आ सकती है। दूसरा होता है अर्थालंकार, यानी कि किसी बात का अर्थ ऐसा बना दिया जाए जिससे कविता में सुंदरता आ जाए तो उसे अर्थालंकार कहते हैं। या किसी किसी कविता में शब्द और अर्थ दोनों का प्रयोग करके उसे सुंदर बना दिया जाता है तो उसे उभयालंकार कहते हैं। अब तीनों अलंकारों को हम अलग-अलग समझेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे शब्दालंकार को। तो शब्द अलंकार में शब्दों के प्रयोग से काव्य की सुंदरता को बढ़ा दिया जाता है। जैसे कि मैंने अभी आपको एक उदाहरण भी बताया था जिसमें चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, तो इससे ये शब्द यहाँ पर इतने सुंदर प्रयोग में लाए गए हैं जिससे काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है। अभी जब आप अर्थ अलंकार को समझ जाओगे तो आपको शब्द अलंकार का अर्थ भी क्लियर हो जाएगा। अर्थ अलंकार की बात करते हैं। देखिए, जहाँ शब्दों का अर्थ कविता में सुंदरता उत्पन्न करे तो वह क्या होता है? वह होता है अर्थ अलंकार। चरण कमल बंदौ हरिराई। अब चरण कमल है, चरणों की तुलना कमल से की गई है, तो चरण कमल का अर्थ है क्या कि प्रभु के चरण जो हैं वो कमल की तरह सुंदर हैं। तो यहाँ पर सुंदरता में वृद्धि हो रही है काव्य की, तो अर्थ के कारण। चरण कमल का अर्थ है कि प्रभु के जो पैर हैं वो कमल के समान सुंदर दिखाई दे रहे हैं, तो अर्थ से यहाँ सुंदरता हुई। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार हुआ? अर्थालंकार। उसके बाद आता है उभय अलंकार, जिसमें शब्द और अर्थ दोनों पर ही आश्रित हो कविता का सौंदर्य। तो एक उदाहरण हम देखते हैं। नर की अरु नल नीर की गति एकई कर जोई, जैतो नीचो हुआई चलाई तैतो ऊंचे होई। यहाँ पर शब्द भी प्रयोग में लाए गए हैं और शब्दों के साथ साथ देखो नर का जो प्रयोग किया गया है वह दो अर्थों में प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पर उभय अलंकार है। उसका अर्थ भी सुंदरता को बढ़ा रहा है और शब्द भी सुंदरता को बढ़ा रहा है। तो यहाँ पर दोनों का प्रयोग जो है वह किया गया है और साथ ही नल और नर की तुलना भी की गई है। नर की अरु नर नीर की गति एक कर जोई, इसमें शब्द का प्रयोग, नर शब्द का जो प्रयोग है उससे सुंदरता आ रही है और साथ ही नर शब्द के दो अर्थ हैं, तो यहाँ पर उभय अलंकार है।
मैं आपको इसका उदाहरण बताती हूँ, आप समझ लीजिएगा। तो यानी मुख्य रूप से तीन जो है इसके भेद हो गए अलंकार के।